हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप? ईश्वर की कृपा से आप सब ठीक ही होंगे। आपका मेरे चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। मैं आज आपके सामने जो है गले का जो है लेटेस्ट डिज़ाइन बताने जा रही हूँ, जिसके लिए जो मैंने ये देखिए चौड़ाई में जो है ये ये जो मैंने फ्रंट का गला है, इसमें जो है मैंने एक फ्रॉक बनानी है, इसमें ये डिज़ाइन डालना है। इसमें मैंने ये देखिए गले के लिए तीन इंच चौड़ाई में कपड़ा लिया हुआ है, यहाँ से तीन इंच, और नीचे के लिए जो है साढ़े छः इंच लिया हुआ है। आप जितना आपके लिए सूटेबल है, छः इंच सात इंच जितना आप पहनते उतना डाल सकते हैं। ये देखिए मैंने ये जो है साढ़े छः इंच लिया हुआ है यहाँ से, और चौड़ाई से यहाँ पर भी मैंने पूरा तीन इंच लिया हुआ है। अब जो मैंने इसमें जो है एक इंच की जो यहाँ पर जो गोलाई डालनी है, ये जो मैंने एक इंच की इस तरह से इसमें ये जो मैंने गोलाई डालनी। अब मैंने इसमें जो डिजाइन वाला गला बनाना है तो यहाँ से एक इंच का एक इंच का जो यहाँ पर ये निशान लगाना है, यहाँ पर एक इंच का यहाँ पर निशान लगाना है इस तरह से, एक इंच का यहाँ पर छोटी थोड़ी थोड़ी जगह पर जो इस तरह से जो है एक एक इंच का जो है निशान लगाना है। ये देखिए ये जो मेरा पैटर्न बन चुका है। ये जो मैं गला है बिना बुकरम से भी बड़ा ही सुंदर गला बनाऊंगी। अब सबसे पहले हमने यहाँ की कटिंग करनी है, उसके बाद जो यहाँ की कटिंग कर देनी है। ये देखिए मैंने इसकी कटिंग कर दी, अब मैंने इसकी भी कटिंग करनी है। कुछ इस तरह से जो इसकी कटिंग हो गई। अब मैंने इसको जो साइड में कर देना है। अब जो ये मैंने गला लिया हुआ है इसको जो मैंने इस तरह से एक कागज़ लिया हुआ है, आप चाहे तो अखबार भी ले सकते हैं, और इसको इस तरह से इसमें ये जो सीधी साइड है इस तरह से जो इसकी कटिंग कर, कर देनी है इस तरह से। इसमें हमें यह ध्यान रखना है कि यहाँ से जो थोड़ा एक्स्ट्रा कपड़ा, एक्स्ट्रा जो ये कागज़ जो एक्स्ट्रा काटना है इस तरह से। ये देखिए आधा आधा इंच जो मैंने इसमें एक्स्ट्रा रखा हुआ है, और इस तरह से जो है ये जो इसकी जो है कटिंग कर देनी है। कुछ इस तरह से मैंने इसकी कटिंग कर दी। अब मैंने जो है ये डोरी, ये जो है डोरी बनानी है। ये देखिए इस तरह से मैंने जो डोरी बना दी है। मैंने इसके लिए जो चौड़ाई में जो है ये देखिए दो इंच कपड़ा लिया है, और लंबी तो बहुत सारी लंबी डोरी लेनी है हमने, और यहाँ से कम से कम आधा इंच पर जो मैंने इसमें सिलाई डाली हुई है। अब हम इसकी इन्हें सीधा किस तरह से करेंगे, आप पिन की सहायता से या सुई की सहायता से इसको सीधा कर सकते हैं। मैंने ये जूड़ा पिन ली हुई है, इसको इस तरह से मैं इसमें डालूंगी और इस तरह से इस तरह से इसमें डालकर इसे पीछे से ऐसे निकाल कर ये देखिए इस तरह से जो इसे सीधा कर दूँगी, इस तरह से डोरी निकाल दूँगी। ऐसी मैंने बहुत सारी, ये देखिए बहुत सारी डोरी निकाली हुई है और सीधी की हुई है। अब मैं इसमें लगाऊंगी इसे। इस तरह से हमने जो इसमें पूरे पैटर्न पर जो इकट्ठी इकट्ठी जो सारी ये जो डोरी बनाई है इस तरह से जो इनमें ऐड करनी है। ये देखिए कुछ इस तरह से जो हमने यहाँ से बिल्कुल इकट्ठी इकट्ठी ली हुई है हमने सारी जो है ये जो डोरी के लिए। अब हमने यहाँ से भी बिल्कुल इक्वल गैप रखकर जो यहाँ से भी इसमें स्टिचिंग करनी है। इस तरह से जो ये हमारा गला जो रेडी हो गया। अब हमने इसमें क्या करना है, मैंने जो है रेवदार कपड़ा लिया हुआ है और मैंने इसको जो इस तरह से इसमें इसको इस तरह से डबल करके यहाँ से यहाँ ध्यान रखना है जो सिलाई है ये बिल्कुल भी दिखनी नहीं चाहिए, इसके सिलाई के बिल्कुल ऊपर से जो इस तरह से इसमें सिलाई लगानी है। इस तरह से मैंने जो पूरे में जो इसमें सिलाई डाल दी है। और ये देखिए ये अखबार जो कागज़ है इस तरह से इसको निकाल देंगे यहाँ से और यहाँ से इसके ऊपर से सिलाई डालेंगे। अब इसके इसके ऊपर से पाइपिंग की सिलाई डालेंगे ऊपर से, यहाँ से ये इसको इस तरह से फोल्ड करके। ये देखिए हमारा जो गला जो पाइपिंग में रेडी हो चुका है। अब हमने जो इसको इसमें किस तरह से ऐड करना है, ये देखिए ये हमारी सीधी साइड है और इसको हमने जो है इस तरह से इसको ऐड करना है, इस तरह से सीधी साइड से इस तरह से लगाना है सारा, इस तरह से सीधी साइड से लगाना है ये इस तरह से, ये इस तरह से। इस तरह से जो हमारा ये गला रेडी हो चुका है। अब हम इसमें क्या करेंगे, जो हमारे उल्टी साइड जो है हमने कागज़ लगाया वो हम इसे जो है इस तरह से निकाल देंगे। अब ये देखिए ये जो हमारी ये सिलाई दिख रही है, अगर हमें ये भी यहाँ की फिनिशिंग भी अच्छी करनी तो हम इस तरह से इसको इस तरह से करेंगे और यहाँ से यहाँ से जो है इसमें जो ये देखिए मैंने रेबदार कपड़ा लिया हुआ है और इस तरह से इसको मैं यहाँ पर जो है स्टिच करूँगी। देखिए ये जो हमने कपड़ा लगाया रेबदार, इसमें जो एक्स्ट्रा अगर आपके पास कोई बड़ा हुआ उसको काट सकते हैं और हल्के हल्के जो कट लगा सकते हैं। और इस तरह से तब हम इसको इस तरह से सीधा करेंगे इस तरह से। ये देखिए हमारी बिल्कुल अच्छी बैक साइड से भी बिल्कुल ही इस तरह से अच्छी फिनिशिंग आएंगी। आप चाहे तो यहाँ से तुरपाई कर सकते हैं इस तरह से।
और एक सिलाई जो हम जो इसके ऊपर से जो फ्रंट फ्रंट से यहाँ यहाँ से जो एक सिलाई यहाँ से डालेंगे ताकि जो हमारा गला जो है बिल्कुल पक्का बैठे। इस तरह से हमारे उल्टी साइड से भी इसकी फिनिशिंग जो इतनी अच्छी होगी। ये अंदरली साइड को हमारे रफ काम चला गया और यहाँ से भी कितनी सुंदर। अब हम इसमें जो है छोटी छोटी तितली बनाएंगे। इस तरह से जो है पूरे गले में हम तितली बनाएंगे। आप चाहे तो इसमें जो है यहाँ गैप में जो स्टोन लगा सकते हैं, मोती लगा सकते हैं, कुछ भी इस तरह से। ये देखिए इस तरह से यहाँ से मिड पॉइंट से एक बार उठाया, फिर दूसरी बार, फिर इस तरह से दो तीन बार लेना है इस तरह से। ये देखिए बड़ा ही सुंदर गला बना है। आपको ये वीडियो पसंद आई तो इसे लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। Thank you.